वन्ने जीव प्रेमियों के लिए आज को दिन बड़ा खास रहने वाला है शाम चाल बजे टाइगर सफारी रामगर्ड विष्धारी में परचन गतवीध्या शुरू होगी खेल मंत्रिय शोक चांद्रा रामगर्ड विष्धारी टाइगर रेजर्व में हरी जंटे दिखा कर सफारी वाहनों को रवाना करेंगे दलेलपुरा से टाइगर हिल तक के करीब 10 किलो मीटर लंबे रूट पर सफारी शुरू होने जा रही है और आज से आपर वफर के एक रूट पर सफारी शुरू की जा रही है अक्टुबर से दो अन्य रूट पर भी सफारी कराई जाएगी वने विभाग के अतरिक्त मुख्य सचेव चिखर अगरवाल PCCF हाफ मुनेश गरग मुख्यवने जीव प्रतिपाला का अरिंदम तोमर और रामगर विष्ठारी टाइगर जर्ब के जीएफो संजीव शर्मा की इसमें महतवपून भुमिका रही है मदारी के 16 मही को पिछले वर्ष इस टाइगर जर्ब की अदिसूशना जारी हुई थी और इसके बाद महज दो महीने में यहां बागिन को शिफ्ट कर दिया गया रंधमोर से यहां खोदिर चुल कर आया बाग T-115 पहले से मौजूद था और इसके बाद पिछले वर्ष 15 जुलाई को बागिन T-102 का यहां पर शिफ्ट किया गया था सूत्रु का कहना है कि बागिन यहां शावक भी डिलिवर कर सकती है या फिर कहें कि डिलिवर पहले ही कर चुकी है जिनकी आधिकार एक बुस्टी जल्द ही की जाएगी और इसे खबर बड़ा धिक जानकारी के लिए हमारे साथ नियूर्ज रूम से ब्यूरो चीफ नर्मल तिवारी भी जुड़ चुके हैं नर्मल जी क्योंकि देखिए सफारी के आज से शुरूआत होने जा रही है क्या कुछ खास रहने वाला है देखिए आईशे आज बड़ा मैत पूर्ट दिन है और बड़ा खास दिन रामगड विजदरी इतना कह सकते हैं एक बड़ा ही भाग्यशाली छेत्र इस मायने में कहा जाएगा कि एक साल के अंदर यहां पर काफी सारे डवलप्मेंट हुए है मुझे ध्यान है पिछले साल 16 माई को जब इसकी अधिसूचना जारी की गई थी बताओ टाइगर रिजर्व और उसके ठीक दो मैने बाद ही यानि 15 जुलाई को यहां पर एक टाइग्रेस की रिलोकेशन भी कर दिया गया था उसको ट्रांसलोकेट कर दी गई थी वहां क्योंकि T-115 नाम का जो टाइगर था खुद रन्थमबोर से चलके रामगर विजदारी पहुंच गया था और जब बागिन T-102 को जब अविस्सा में जो आर्वी T-2 के नाम से जानी जाती है उसको वहां शिफ्ट किया दौनों के बीच में उनका जोड़ा बनाया गया और आज का दिन इसलिए मैक पूर्ण है आयुशी कि प्रदेश की तीसरी टाइगर सफारी शुरू हो रही है जो बफर जो एक रूट तयार किया है खासकर दलेल पुरा से लेकर टाइगर रिल तक बांदा पोल मेज नदी का जो पूरा छेतर है इतना सुरम में इतना शांदार खूपसरोत जगह है कि वहाँ जब परेटक पहुंचेगे तो निस्षित तोर पर उनको आनंद का अनुबह होगा तो आज शाम को चार बजे खेल और युवा मामलात के जो मंतरी अशोक चांद्रा इसका उद्गाटन करेंगे वहाँ पर जिला कलेक्टर बूंदी के जो जि इंदम तोमर वो लगातार इसकी मॉनिटरिंग करते रहे और जिस एक शक्स ने जो इस पूरे काम को अंजाम तक पहुंचा है उसका नाम ने संजीव शर्मा जो कि वहां के डिएफ हो हैं संजीव शर्मा को एक नए टाइगर रिजर्व की जिम्मधारी दी गई ती उसको कै प्रेडिट सीदे तोर पर संजीव शर्मा को जाएगा आदा दर्जन से जादा जो प्रेटक वहांन है उनको वहां पर अभी तक रिजिस्टर कर दिया गया और उम्मीद है की जारी है कि हालंकि एक जुलाई से प्रदेश के अंदर जितने भी टाइगर रिजर्व हैं उनमे परेटन गतिवतिया बंद हो जाते हैं मांसुन ब्रेक आ जाता है तीन मैने का क्योंकि रास्ते खराब हो जाते हैं परेटकों को उससे दूर रखा जाता है तो अक्टूबर में जब वापस से शुरूआत होगी टाइगर सफारी की तो निश्य तोर पर बानिया आज जो एक बीच का जो यह पूरा च्छेत्रे खास कर क्योंकि एक ऐसा व्रैद कॉलिडोर बन गया है अगर हम सीदे तोर पर बात करें राजिस्तान के अंदर दौलपूर करोली से लेकर इसे टौक सवाय मदोपूर उसके बाद बूंदी बूंदी के बाद सीधा कुंबलगर तक का जो मुमेंट वह देखने को मिलेगा मा सोद करता पॉंचेंगे वनरी प्रामी पहुंचेंगे की लामगद विजदारी में आप बाग तो देखेंगी उसके लिए वह पर आपको चौसिंगा भी मिलेगा मापर आपको ब्लू बूल भी मिलेंगे वहाँ से जब बहुए अ 성ि बे स कर जाएगा तो सबको शुबकामना है आज पूरी फॉरस्टीम को एंटार फॉरस्टीम को वनमंत्री हलांकि इस कारेक्रम में शामिल नहीं हो रहे हैं इमराम चौधरी जी लेकिन वो लगातार सत्यत मोनिटरिंग करते रहें लेकिन शिखर एकरवाल मुनिश गर्ग अरिंदम तोमर और संजीव शर्मा यह चार जने ऐसे थे चार लोग ऐसे थे चार अधिकारी ऐसे थे जिन्होंने सबको मुम्किन कर दिखाया है तो बहुत सारी डेव सारी शुक्पामना उम्मीद की जानी चाहिए कि आज जो सफारी शुरू हो रही है यह बहुत आगे तक जाएगी नए रूट्स जुड़ेंगे और परटकों की संक्या वहाँ पर जो वाइड लाइफ टूरिजम के लिए पहुंचेंगे उनकी लगातार बढ़ती रहेगी आयोशी टिकेट मायना नहीं रखता है उशी इसमें मायना यह रखते है कि आप जाओ वाइड लाइफ को देखो कि कहीं लोग क्या टार्गेट कर कि यह जाते हैं कि मुर को टाइगर ताइगर देखना आपको इस तार्गेट से हटना पड़ेगा है टाइगर रिजर्व में जारे आपको वह पैंथर भी देखेगा, वहाँ पर आपको डियर फैमिली के भी तमाम जो सदश हैं वो भी वहाँ पर देखेंगे, वहाँ पर जैकॉल, फॉक्स हैं, डोल हैं, तमाम पॉर्क्यूपाई ने बहुत सारे जंगली जानवार होते हैं, उसके लब बहुत सारी चड़िय हैं, बात करते हैं, बात करते हैं, तो 200 से ज्यादा किस्मी की माइड़ेटरी बर्ड और लोकल बर्ड देखना को मिलती हैं, तो परेटक जब जाए तो इस बात को अपने जहन में लेके जाए, कि जंगल की खूबसूर्ती को निहारे, ऑक्सिजन लेने की कोशिश करें, वहा सफारी शुरू हो जाती है, तो उम्रीद की जानी चाहिए, महा टाइगर फैमिली का भी लगातार विस्तार होगा, और टाइगर टूरिजम का भी, और बिल्कुल निर्बल जीए, आपका बहुत बहुत शुक्री हमारे साथ जुड़ने के लिए, और तमाम जानकारी हमारे स साजा करने के लिए